दोस्तों, जैसा कि हमने आपको कुछ दिन पहले बताया था कि hyperverse की एक जरूरी मीटिंग फंडिंग के लिए चल रही है जो करीबन तीन दिनों तक चली है और मीटिंग के दौरान कुछ बातें हमें वहां से पता चली हैं जो हमने आपको पहले ही बता दी थी। लेकिन आखिर के दो दिनों में वहां क्या बातें हुई और दोनों कंपनीज के बीच में क्या रजामंदी हुई, ये साफ नहीं हो पाया है। इसलिए हमने भी अभी तक आपको कोई अपडेट नहीं दिया। लेकिन आखिरकार कल रात चीजें साफ हो गई हैं जब प्रमोटर्स वहां से वापस दुबई आए। इसलिए अब बात करते हैं उन पहलुओं के बारे में जो आखिरी के दो दिनों में मीटिंग के दौरान हुई। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है the financial advisor. और मेरा गोल तो आप सभी को पता ही है, आपकी फाइनेंशियल ग्रोथ और क्या। दोस्तों, जैसा कि पहले दिन सिंगापुर की कंपनी ने अपनी कुछ शर्तें hyperverse के मैनेजमेंट के पास रखी थी, वहीं hyperverse ने भी साफ कह दिया था कि वो अपनी कंपनी के लिए सिर्फ फंडिंग चाहते हैं और उसके लिए वो कंपनी का कुछ स्टेक देने को तैयार हैं। लेकिन जहां तक बात रही ओवरऑल कंट्रोल की, तो वो किसी भी हालत में ओवरऑल बिजनेस को किसी भी दूसरी कंपनी के हैंडओवर नहीं करेंगे। मीटिंग में यह बात भी हुई कि आखिर hyperverse इस हालात में पहुंची कैसे, जिसमें hyperverse ने मार्केट को इसका दोषी बताया। साथ ही साथ अपनी are and D team को जिम्मेदार ठहराते हुए उन्होंने कहा कि मार्केट दिसंबर 2021 में बियरिश पैटर्न शो कर चुका था, लेकिन are and D team के मेंबर्स ने इस बारे में मैनेजमेंट को नहीं बताया और कंटिन्यू रिस्की पैटर्न पर ट्रेड एग्जीक्यूट करते रहे, जहां फॉरेक्स ट्रेडिंग और क्रिप्टो एसेट्स में उनका बड़ा पैसा फंसा था। वो सारा दिन पर दिन डूबने लगा और जब तक मैनेजमेंट ने खोलकर इस चीज को समझा तब तक बहुत देर हो चुकी थी और आनन फानन में कंपनी को बचाने के लिए लोगों के विड्रॉ रोक दिए गए जो करीब एक साल से अभी तक रुके हुए हैं। इसी के साथ ही साथ hyperverse ने अपनी टोटल एसेट्स इन वॉल्यूम में भी शो की है, जिसमें उन्होंने बताया कि कंपनी का पैसा एफटीएक्स एक्सचेंज पर भी था, जिसके चलते उसने अक्टूबर का जो रिकवरी प्लान बनाया था वो भी फेल हो चुका है, क्योंकि एफटीएक्स रातों रात कोलैप्स कर गई। अब उनका कहना है कि प्रोजेक्ट बीच में है और हमें hyperverse को फिर से खड़ा करना है, इसलिए हमें चाहिए एक फाइनेंशियल सपोर्ट जिसमें हम अपने डेवलपर्स को काम पर लगाकर फिर से hyperverse को शुरू कर सकें। अब ये बात दूसरे दिन हुई जब hyperverse को सामने वाली कंपनी की शर्त का जवाब देना था और इस तरह के जवाब से साफ था कि hyperverse अपने आप को बचाने के लिए तैयार नहीं है, जबकि वो कंपनी में पार्टनरशिप के जरिए आगे बढ़ने के लिए पूरी तरह तैयार खड़ी है। अब ये बात आई तीसरे दिन तो दोनों में कंपनी के पार्टनरशिप की शर्तों को लेकर बात हुई, जिसमें फाइनली इस बात पर सहमति बनी है कि सिंगापुर वाली कंपनी अपने दुबई के प्रमोटर्स को hyperverse के प्रमोटर्स के पास भेजेगी अगर उन्हें कुछ भी इलीगल और संदिग्ध एक्टिविटी नहीं दिखती है तो वो hyperverse में फंडिंग इंक्लूड करने के लिए तैयार हो जाएंगे। इसलिए दोनों ने इस समझौते को स्वीकार कर लिया और 4 जनवरी की डेट को फिक्स किया गया है, जब दुबई में रहने वाली दूसरी कंपनी के प्रमोटर्स hyperverse की मैनेजमेंट टीम से मिलेंगे और इसके बाद उनके प्रमोटर से मिलके कंपनी के अंदर हुई अब तक की सारी गतिविधि और फिलहाल चल रही कोर कंडीशन को समझकर अपनी राय बनाएंगे और अपने हेडक्वार्टर सिंगापुर में उसको 9 जनवरी तक सेंड करेंगे। इसलिए बिना कोई एक्सप्लेनेशन के सीधी बात इतनी सी है कि हमें अभी 10 से 12 जनवरी तक का वेट करना है और इस बीच हमें यह भी पता चला है कि एक कंपनी और है जिससे hyperverse की मीटिंग फिक्स है, लेकिन वो मीटिंग दुबई में ही है, इसीलिए वो जिस दिन भी होगी उसके बारे में हम आपको अपडेट कर देंगे। अब कुछ लोगों का पूछना था कि सर धीरे धीरे hypernation में हम शिफ्ट कर चुके हैं, तो क्या इस सब का असर hypernation और hyper cosmos पर पड़ सकता है? तो हम आपको बता दें कि हम पहले ही इस चीज़ को एक्सप्लेन कर चुके हैं कि hypernation और hyper cosmos अपने आप में अलग अलग मैनेजमेंट हैं। अगर hyperverse में कुछ हो रहा है तो ज़रूरी नहीं कि उसका असर इन दोनों पर पड़े। जी हाँ हाँ, लेकिन एक बात साफ है कि अगर hyperverse को फंडिंग नहीं मिलती है तो या तो hyperverse को बंद करना पड़ेगा या फिर hypernation और hyper cosmos के जरिए ही इसको आगे बढ़ाने की बात होगी। तब शायद hypernation को दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि कॉस्मोस तो अभी भी डेवलपिंग फेज में है और अभी उसका कुछ भी क्लियर नहीं हो पा रहा है। इसलिए हमारा तो यही कहना है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हम ज़रूरी अपडेट्स आपको समय समय पर देते रहें। बाकी अगर यूट्यूब से पहले जानकारी चाहिए तो उसके लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आपको सारी खबरें यूट्यूब से भी पहले मिलती रहें। इसी के साथ ही अगर आप हमारे बाकी सब्सक्राइबर्स के साथ प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाले फ्री ट्रेडिंग सिग्नल्स की मदद से ट्रेडिंग करके आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जहां से आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगली ऐसी ही जरूरी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और जारी रखिए अपनी फाइनेंशियल ग्रोथ।